पुलिस लगातार कई लोगों के बयान दर्ज कर चुकी है हाली में मुंबई पुलिस ने फिल्मेकर संजरेला वंसाली से करीब चार घंटे तक पूछ ताच की थी इस दोरान पुलिस ने उनसे सुशान के साथ उनके संबंदों और उन्हें फिल्मों से निकालने से जुड़े सवाल पूछे रिपोर्ट्स की मताबिक पुलिस ने उनसे तीस से जादा सवाल पूछे रिपोर्ट्स की माने तो पुलिस ने भनसाली से पूछा कि फिल्म गोलियों की रासलीला, रामलीला और बाजीरव मस्तानी से हटाये जाने की वज़े से सुशान डिप्रेशन में चले गए थे और इस बारे में आपकी उनसे क्या बात चीत हुई थी जिसके जवाब में भनसाली ने कहा कि उन्होंने सुशान को किसी फिल्म से ड्रॉप नहीं किया और नहीं उन्हें रिप्लेस किया था बनसाली ने कहा कि सुशान सिंग राजपूर से मेरी मुलाकात साल 2012 में सरस्वती चंदर नाम के एक सीरियल की कास्टिंग के दोरान हुई थी लेकिन सुशान को उस वक्त इस सीरियल के लिए कास्ट नहीं किया गया था हाला कि मैं उनकी आक्टिंग स्किल से प्रभावित था 2013 में आई रामलीला और साल 2015 में आई बाजी रामस्तानी के लिए मैंने दो बास सुशान सिंग राजपूर को अप्रोच किया था लेकिन उस समय वो यश्राज फिल्म के बैनर तले बन रही फिल्म पानी की वरक्शॉप और शेडियूल में व्यस्त थे एक डिरेक्टर के तौर पर मैं उनका पूरा अटेंशन और डेडिकेशन चाहता था लेकिन अपने ही शेडियूल की विस्तता की चलते खुद सुशान ने इन दोनों फिल्मों के लिए मुझे मना कर दिया था जिसके बाद मैंने उनसे फिल्मों को लेकर दुबारा कोई बात नहीं की सुशान को एक फिल्म अभीनेता की तौर पर मैं उसी तरह जानता था जैसे कि बागी कलाकारों को जानता हूँ वो मेरे इतने करीब नहीं थे कि मुझसे नीजी बातें साज़ा करें उनके डेप्रेशन की बात मुझे पता नहीं थी 2016 के बाद सुशान संग राजपूर से मैं केवल तीन बार मिला था वो भी सिर्फ फिल्म शोज के दौरान लेकिन इस दौरान किसी फिल्म को करने या फिर किसी अन्य चीज़ पर मेरी उनसे बात नहीं हुई थी रिपोर्ट्स की मताबिक भंसाली ने राम लीला सुशान को ओफर की थी लेकिन बाद में उन्हें रनवीर सिंग से रिप्लेस कर दिया गया कहा जा रहा है कि ऐसा ही कुछ उन्होंने बाजिरव मस्तानी के वक्त भी किया था बाजिरव मस्तानी के लिए भी पहले सुशान को अप्रोच किया गया और बाद में उन्हें हटा कर दन्वीर सिंग को कास्ट कर लिया गया हाला कि अब संजर लिला भंसाली ने पुलिस से बातचीत में इन सभी बातों को गलत बताया है पतादिश अले के सुशान्त मामले को लेकर अब तक पुलिस ने करीब 30 लोगों के बयान रिकॉर्ड किये और अभी भी मामले की जाच जारी है